यूपी के बदायू में बीजेपी विधायक राजीव सिंग ने कृषी विज्ञान केंद्र का शिलान नियास किया कारिक्रम में वीडियो कॉन्फरेंसिंग के माध्यन से जुड़ कर भारत सरकार के कृषी मंत्री और मुक्य अतिती नरेन सिंग तोमर और उत्तरप्रदेश सरकार के कृषी मंत्री सूर्य प्रताप शाही की उपस्तिती में शिलान नियास किया गया कारिक्रम में विधायक राजीव कुमार सिंग ने कहा कि कृषी विज्ञान केंद्र पर केती की नई तकनीक के साथ प्रशिक्षन भी किसानों को मिल सकेगा जिससे कृषी आधारिक स्वार रोजगार के अफसर भी किसानों के लिए बढ़ेंगे जिससे किसानों की आये दोगनी होने में मदद मिलेगी दातागंज के किसानों के विकास में एक मील का पर्श लगाने का काम भार्ती जन्ता पाठी की सरकार के द्वारा किया गया है इस किर्षी विज्यान केंदर की स्ठापना से निसंदे यहांके किसानों के भिकास को गती मिलेगी किसानों को नई नई तकनीकी, नई उकरण, नई प्रसिक्षक के द्वारा उनकी केती को तुगनी और तुगनी आय करने का प्रियास सरकार के द्वारा किया जाएगा और इस बदाईयों के पिछडे छेतर में मैं समझता हूँ ये किर्शी विज्ञान के अंदर निसंदे इस छेतर नहीं अगल बगल के छेतर को भी एक विकास में बहुत बड़ा आयाम साबित होने वाला है और मैं समझता हूँ जैसी मेरी बात हुई है आज इसके प्रसासनिक भवन का सिलन्यास हो गया और छे महा में लगवा कि यहां पर जो थोड़ी सी बिल्लेंग है प्रसासनिक इस्तर की बन जाएगी यहां पर किर्शी विज्ञान के प्राचारिया और उनके साइक की निउप और इस छेत्र में किसानों के नए निर्वार नए उकास उत्रपात करने में यह किर्शी विज्ञान केंद्र यहां के किसानों की आय को दुगरी करने में किसानों को संसाधन उपलब्द कराने में और किसानों को आगे बढ़ाने को बहुत बड़ी उपलब्दी इस छेत्र क सिंग तोमर जी साहथ उत्तर प्रदेश के स्विक्रशी मंत्री जी और इससे जुड़े आइची आर के सभी अधिकारियों को भी बहुत बहुत बदाई देता हूं कि उन्होंने इस पिछड़े शेत्र में इसकारी का सिलानेस करके बहुत बड़ा हमारे किसानों पर हमारी जनत दाताओं की तरफ से इन सभी लोगों को जिन्होंने इस कार में सहयोग दिया है सब को बहुत बहुत घंड़बाद देता हूं 120 दी प्लेस्मेंट के साथ हम देंगे आपको मौका Life24 Media Institute, Admission Open, Registration के लिए कॉल करें 9560464170